Hello everyone, welcome to our Online Classes. So आज का Daily MCQ Physics का है, which of the following characteristics of electrons determines the current in a conductor. ठीक है, इनमें से कौन सी क्वांटिटी या कौन सा करेक्टरिस्टिक्स है जो हमें बताता है कि स-, आ, किसी कंडक्टर में करंट फ्लो कर रहा है। तो हमारे पास मान लेते हैं ये कोई कंडक्टर है, ठीक है, और इस कंडक्टर में करंट फ्लो करवाने के लिए हमने इसको क्या कर दिया, किसी बैटरी या सेल के साथ कनेक्ट कर दिया। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पे बैटरी या सेल के पहले, ठीक है, यहाँ पे एक बैटरी लगा, अ, की लगा देता हूँ। ठीक है, मैंने अभी की लगा दी। अभी हमारी की क्या है, ओपन है, मतलब अभी सर्किट ऑन नहीं किया हुआ है। ठीक है, जब सर्किट ऑन नहीं किया है तो ऑब्वियस सी बात है इसके अंदर इलेक्-, फ्री इलेक्ट्रॉन तो होंगे ही होंगे। ठीक है, तो जो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उस टाइम पे भी क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, कोई इधर को, कोई इधर को, कोई इधर को, कहीं पे भी आपका रैंडम मोशन में मूव कर रहे हैं। ठीक है, अब ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये इलेक्ट्रॉन आपके रे-, रैंडम मोशन में रहेंगे ड्यू टू किसकी वजह से, अ, थर्मल न्यूट्रॉन्स, या हम बोल सकते हैं थर्मल एनर्जी की वजह से। जो रूम का टेम्परेचर होगा वो रूम का टेम्परेचर की वजह से इनके पास क्या रहेगी, अ, काइनेटिक एनर्जी रहेगी। ठीक है, बट वो काइनेटिक एनर्जी किसी पार्टिकुलर डायरेक्शन में नहीं रहेगी, वो रैंडम होगी, कहीं को भी हो सकती है। ठीक है, तो इनके पास अगर मैं यहाँ पे एक एवरेज, यहाँ पे एक एरिया मान लेता हूँ, अगर मैं यहाँ पे काउंट करता हूँ फाइव सेकंड के लिए एवरेज वेलोसिटी, तो जितने इलेक्ट्रॉन्स आपके इस एरिया से इस तरफ को गए हुए होंगे उतने ही आपके दूसरी तरफ को भी हुए, गए हुए होंगे इस तरफ को। ठीक है, तो टोटल जो वेलोसिटी बनेगी वो हमारी एवरेज, मतलब वी एवरेज हमारी क्या रहेगी, ज़ीरो रहेगी। कब, जब आपका सर्किट ऑन नहीं है, मतलब ऑफ है। ठीक है, अब जब सर्किट ऑन कर देते हैं तो सिचुएशन देखते हैं। ठीक, जब सिचुएशन ऑन कर जाएगी, ठीक है, जब स-, हम सर्किट क्या करेंगे, ऑन कर देंगे। ये हमने क्या कर दिया, सर्किट को ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद ये जो इलेक्ट्रॉन इधर को भाग रहे थे उनकी डायरेक्शन क्या हो जाती है, अलाइन हो जाती है। वो हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ को, ये पॉजिटिव बन जाएगा, ये नेगेटिव बन जाएगा, क्योंकि हमने इस वाले टर्मिनल को पॉजिटिव से और इसको नेगेटिव से कनेक्ट करके रखा हुआ है। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन कहाँ को जाएंगे आपके, हमेशा पॉजिटिव की तरफ हो जाएंगे, इनकी डायरेक्शन रैंडम मोशन से अलाइन हो गई। ठीक है, और ये डायरेक्टली आपका इस यहाँ से इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव टर्मिनल के पास नहीं पहुंचेगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ होंगी। ठीक है, वो इम्प्योरिटीज़ क्या करेंगी, इसको रोकने की कोशिश करेगी। ठीक है, ऐसे ऐसे, और ये जो इलेक्ट्रॉन है आपका ये क्या करेगा, बहुत जगह से टकराएगा भी। ठीक है, कुछ इस तरीके से ऐसे ऐसे इन इम्प्योरिटीज से टकराएगा और ये धीरे धीरे रुकता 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 हुआ जाएगा और तब जाके लास्ट पे इस पॉइंट पे पहुंचेगा। तो मतलब उसको हम क्या बोलते हैं, उस वेलोसिटी को रुक रुक के जाने वाली वेलोसिटी को हम, अ, जब हम एवरेज लेते हैं तो उसको हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी बोलते हैं। ठीक है, तो हमें अब क्वेश्चन को देखते हैं, which of the following characteristics of electron determine the current in a conductor. क्योंकि ये जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, जो इलेक्ट्रॉन आपका ड्रिफ्ट रुक रुक के आपका conductor से पास कर रहा है, इसी को हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी बोलते हैं, ठीक है। तो इनमें से तो और यही क्या बनाती है, हमारे करंट बनाती है, ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन आपका ड्रिफ्ट करता है। तो फर्स्ट ऑप्शन है ड्रिफ्ट वेलोसिटी अलोन, तो इसका सही आंसर भी हमारा ड्रिफ्ट वेलोसिटी अलोन ही रहेगा क्योंकि यही हमारा करंट बनाती है। थर्मल वेलोसिटी क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है, मैंने स्टार्टिंग में बताया। Both drift velocity and thermal velocity, तो द ड्रिफ्ट वेलोसिटी ही हमारा करंट बनाती है, थर्मल वेलोसिटी करंट नहीं बनाती, तो ये भी गलत है। नाइदर ड्रिफ्ट नॉर, ये तो हमारा वैसे ही गलत है, ठीक है। तो इसका सही आंसर रहेगा A option, drift velocity alone. Thank you.